हेलो स्टूडेंट्स, आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel Aftab study classes में। तो आज की इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं class 10 के लिए आपका जो सब्जेक्ट है हिंदी, उसमें देखिए आपके सामने लिखा हुआ है पद, मतलब क्या है, सूरदास के पद। पाठ का नाम क्या है, सूरदास के पद, ठीक है। इसके बारे में हम लोग बात करेंगे। इसमें हम आप लोगों को बताएंगे कि vyakhya kaise ki jati hai और आपकी जो व्याख्या आती है वो कितने नंबर की है पता है आप लोगों को। व्याख्या आपकी आती है छः नंबर के लिए, व्याख्या करने के लिए आती है और उसके लिए आपको मिलते हैं छः नंबर। कैसे नंबरों का विभाजन होता है, जिसमें मिलता है एक नंबर मिलता है आप लोगों को, प्लस चार नंबर प्लस एक नंबर, इस प्रकार से होता है। इसका मतलब क्या है वो भी समझ लेते हैं। एक नंबर आपको मिलता है संदर्भ के लिए, किसके लिए ये मिलता है, संदर्भ के लिए। चार नंबर आपको मिलते हैं व्याख्या के लिए और एक नंबर आपको मिलता है काव्य सौंदर्य के लिए, ठीक है, काव्य सौंदर्य के लिए मिलता है। इस प्रकार से मिलाकर आपके छः नंबर कंप्लीट होते हैं। तो अब बात करेंगे हम लोग कि आपको छः नंबर काव्य में लेने कैसे हैं, कि आपको जो काव्य खंड है उसमें आप लोग छः नंबर पूरे कैसे लेंगे, इसके बारे में हम लोग बात करेंगे। तो सबसे पहले हम क्या करते हैं, जो पैराग्राफ आपको मिलेगा उसको पढ़ना है, उसको अच्छी तरह से समझना है, ठीक है। फिर आपको बताते हैं व्याख्या करने का तरीका, बस वही बताना है हमें सिर्फ। अब देखते हैं यहाँ पर आपके सामने एक आ गया है पैराग्राफ, ठीक है, इंपॉर्टेंट भी है। अब पहले इसको इसका पढ़ लेते हैं, इसको एक बार हम आपको पहले इसको पढ़ा भी देते हैं, इसके बाद इसकी व्याख्या करना भी सिखा देते हैं, दोनों काम हो जाएंगे, ठीक है। तो देखिए यहाँ पर जो लिखा हुआ है कि चरण कमल बंदाव हरिराई, जाके कृपा पंगु गिरि लंघे, अंधे को सब कुछ दर्शाई, बहिरो सुने गूंग पुनि बोले, रंक चले सिर छत धराई, सूरदास स्वामी करुणामय, बार बार बंदा होते ही पाई। तो इसका मतलब क्या है कि चरण कमल बंदाव हरिराई, चरण कमल बंदाव है। सूरदास जी कहते हैं, कैसे व्याख्या करेंगे कि सूरदास जी कहते हैं कि चरण कमल बंदाव हरिराई, कि मैं श्री कृष्ण के कमल रूपी चरणों की वंदना करता हूँ। जाकी कृपा माने जिसकी कृपा से, पंगु गिरि लंगे, लंगड़ा व्यक्ति गिरि माने होता है पहाड़ को लंगे में चला सकता है, कि श्री कृष्ण की कृपा मात्र से ही, कृपा होने से लंगड़ा व्यक्ति जो होता है पहाड़ को चला सकता है। अंधे को सब कुछ दर्शाए, अंधा व्यक्ति जो होता है उसे सब कुछ दिखाई दे सकता है। बहिरो सुने, बहरा जो है उसे सुनाई नहीं दे सकता है वो सुन सकता है। और गूंगे पुण्य बोले, और बहरा अपना गूंगा द्वारा बोल सकता है। रंग चले सिर छत धराई, और रंग होता है भिखारी भी राजा की तरह मुकुट धारण करके चल सकता है। सूरदास स्वामी करुणा में बार बार बंद होती पाई। सूरदास जी कहते हैं कि ऐसे करुणा में स्वामी की मैं बार बार वंदना करता हूँ।
तो ये तो इसका अर्थ रहा सिंपल भाषा में। आपको देखिए व्याख्या के लिए नंबर लेने छः, तो आपको क्या करना है वो चीज़ सीखिएगा। देखिए सबसे पहले आप लोगों को एक इसके लिखना होगा, हम सब सब बता देते हैं, आप लोगों को सही समझना है। सबसे पहले आप लोग इसके लिखेंगे एक संकेत। क्या लिखेंगे? सबसे पहले आप लोग एक इसके लिखेंगे संकेत, इस प्रकार से इसके लिखेंगे, लाइन कर लेंगे यहाँ पर, ठीक है। संकेत लिखने के बाद या लाइन ना करेंगे संकेत में, संकेत इसे लिखेंगे। और संकेत लिखने के बाद क्या करेंगे आप लोग, यहाँ पर सबसे पहले संकेत में आप लोग लिखेंगे उसका उत्तर। संकेत में सबसे पहले दो शब्द आप पहले के लिख दीजिए, जैसे यहाँ पर लिखेंगे कि चरण कमल से लेकर डॉट डॉट करते हुए, और इसी लाइन में आगे लिख दीजिएगा तिह पाई लिखा हुआ है तो लिख देंगे तिह पाई, ठीक है। इतना काम कर देना है। इसके बाद क्या करना है, आप लोगों को अच्छा अच्छा लिखना है। संकेत के बाद संदर्भ, क्या लिखना है, संदर्भ लिखना है। संदर्भ कैसे लिखेंगे आप लोग, संदर्भ की स्टार्टिंग करेंगे आप लोग इस प्रकार से, यहाँ से लिखेंगे कि ये कौन सा पार्ट है, इसका लिखना पड़ता है, तो लिखेंगे प्रस्तुत, बता दें आप लोगों को क्या लिखेंगे, प्रस्तुत पद्यावतरण, पद्यावतरण, ठीक है। अब सुनिएगा, प्रस्तुत पद्यावतरण, अब बोल देते हैं, ऐसे लिख लेना कॉपी पर, हमारी पाठ्य पुस्तक, ठीक है, प्रस्तुत पद्यावतरण हमारी पाठ्य पुस्तक हिंदी काव्य में संकलित हमारी, लिख लीजिएगा कॉपी निकालेगा फिर लिखिएगा। इसका एक संदर्भ में लिखवा देता हूँ ऐसे ही। सबसे पहले क्या करेंगे, आपने संकेत लिख लिया, संकेत के बाद में आप क्या लिखेंगे, इसका लिखेंगे संकेत के बाद में संदर्भ, फिर आप लोग लिखेंगे प्रसंग, ठीक है, फिर आप लोग लिखेंगे व्याख्या, और फिर आपको लिखना पड़ेगा यहाँ पर काव्य सौंदर्य, काव्य सौंदर्य। इतना लिखने के बाद तब आपको मिलेगा गया कि पाँच पे प्लस में अगर आपकी राइटिंग बेहतरीन है बिल्कुल सुपर टॉप, तब आप पाँच प्लस से नंबर ले पाएंगे, ठीक है। छः नंबर का होता है तो पाँच से अधिक नंबर जब ले पाए, पाँच साढ़े पाँच दे या पाँच दे तब ले पाएंगे। इतनी हेडिंग लिखने के बाद जब आप इतनी स्केच लिखेंगे कि संकेत लिखेंगे, संदर्भ लिखेंगे, प्रसंग लिखेंगे, व्याख्या लिखेंगे और काव्य सौंदर्य लिखेंगे। अब हमें सीखना है कि संकेत में क्या लिखा जाता है। संकेत में बात करें तो स्टार्टिंग के संकेत डालकर दो अच्छे स्टार्टिंग के दो लास्ट के लिए संकेत हो जाता है। फिर लिखना है संदर्भ। संदर्भ कह लेंगे कि प्रस्तुत पद्यावतरण हमारी पाठ्य पुस्तक हिंदी काव्य जो है हमारा पाठ्य पुस्तक हिंदी काव्य के सूरदास के पद नामक शीर्षक से अवतरित है। प्रस्तुत पद्य खंड के रचयिता हिंदी साहित्य के महान साहित्यकार श्री सूरदास जी हैं। इतना लिख लेंगे आप लोग, ठीक है। इतना हो जाएगा हमारा संदर्भ। फिर लिखेंगे हम लोग प्रसंग, ठीक है। तो यहाँ पे क्या लिखेंगे कि प्रस्तुत पद्य में सूरदास जी ने श्री कृष्ण के चरणों की वंदना करते हुए उनकी महिमा का वर्णन किया है। क्या लिखेंगे कि प्रस्तुत, सही समझिएगा और कॉपी में लिखिएगा, चाहे फिर से एक, एक बार वीडियो को बैक कीजिएगा फिर लिखिएगा कि प्रस्तुत लिखना है कि प्रस्तुत पद्य में सूरदास जी ने कृष्ण के चरणों की वंदना करते हुए उनकी महिमा का वर्णन किया है। संकेत हो गया, संदर्भ हो गया, प्रसंग हो गया। अब आप लोग व्याख्या कैसे लिखेंगे वो भी देख लीजिएगा। लिखेंगे व्याख्या कि सूरदास जी श्री कृष्ण के चरण, क्या लिखेंगे, सूरदास जी श्री कृष्ण के, ठीक है, कमल रूपी चरणों की वंदना करते हुए कहते हैं कि श्री कृष्ण की कृपा जिस व्यक्ति पर हो जाती है वह व्यक्ति जो लंगड़ा व्यक्ति होता है वह पहाड़ को लांघ सकता है, अंधे व्यक्ति को सबको दिखाई दे सकता है, जो व्यक्ति बहरा होता है वह दोबारा सुन सकता है, जो व्यक्ति बोल नहीं पाता था, जो व्यक्ति गूंगा होता है वह बोलने लगता है। ठीक है, आगे लिखा है रंग चले से छतराई, और भिखारी भी राजा की तरह मुकुट धारण करके चल सकता है। सूरदास स्वामी करुणा में बार बार बंदो भाई। सूरदास जी कहते हैं कि ऐसे स्वामी, ऐसे करुणा में स्वामी की मैं वंदना बार बार करता हूँ। इस प्रकार से आप लिखेंगे व्याख्या को। रह जाता है लास्ट में काव्य सौंदर्य। तो देखिएगा काव्य सौंदर्य का मतलब क्या होता है वो समझिएगा। ठीक है, काव्य सौंदर्य में हमें इसकी काव्यगत विशेषताएं लिखनी पड़ती है कि इसमें क्या क्या विशेषताएं दी गई हैं, वो चीज़ लिखते हैं हम लोग काव्य सौंदर्य में। तो आप लोग व्याख्या के लिए कितनी स्केच डालेंगे ताकि आपको अच्छे नंबर मिले, तो इतनी चार, कम से कम आपको पाँच स्केच डालनी है। काव्य सौंदर्य में क्या लिखेंगे आप लोग, देखिए क्या लिखेंगे इसमें जो है सूरदास जी ने श्री कृष्ण के कमल रूपी चरणों की वंदना का या कमलों कमल रूपी चरणों की महिमा का वर्णन किया है। ठीक है, इसमें ब्रज भाषा का प्रयोग किया गया है। देखा जाएगा तो देखेंगे इसमें ब्रज भाषा का प्रयोग किया गया है और इसमें भक्ति रस का प्रयोग किया गया है, ब्रज भाषा का प्रयोग किया गया है और इसमें भक्ति रस है, इसमें प्रसाद गुण है। ठीक है, प्रसाद गुण है। ठीक है, इतना लिखना है। मुक्तक शैली का प्रयोग किया गया है। और इसमें यहाँ पर क्या है जो यहाँ पर लिखेंगे आप लोग, यहाँ पर देखिए लिखा हुआ है बार बार लिखा हुआ है यहाँ पर। तो देखिएगा यहाँ पर जो आपको क्या करना है, यहाँ पर जो शब्द के यहाँ पर बार बार लिखा हुआ है, दो बार शब्द भी आया है, तो यहाँ पर आप अलंकार के भी लिख सकते हैं। यहाँ पर कौन कौन से अलंकार का उपयोग किया गया है, यहाँ पर देखिए अनुप्रास अलंकार का प्रयोग किया गया है, रूपक अलंकार का प्रयोग किया गया है। तो इस प्रकार से आप बनाकर लिख सकते हैं। मतलब क्या है कि इसमें जो जो विशेषताएं हैं उसके बारे में हमें लिखना पड़ता है काव्य सौंदर्य में। तो इस प्रकार से मिलाकर आप लोगों को पाँच स्केच डालनी होती है, इसके लिए आपको अच्छे नंबर मिलते हैं। तो उम्मीद करते हैं आप लोगों को समझ में आ गया होगा। अगर आप लोग उसको बहुत ही बेहतरीन तरीके से सीखना चाहते हैं तो आप लोग हमारे पास कमेंट कीजिएगा, तो इसके लिए हम एक अलग से वीडियो में कॉपी पर लिख के बताएंगे आप लोगों को कि आप लोग कैसे vyakhya की जाती है। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।